दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि बेहतर होंगे। और आइए स्टार्ट करते हैं आज का बहुत ही महत्वपूर्ण लेक्चर। आज बात करेंगे पद्म पुरस्कार 2023 की और हम बात करेंगे मध्य प्रदेश से पद्म पुरस्कार किसे किसे प्राप्त हुआ। ध्यान रखिएगा, ये मध्य प्रदेश के पर्सपेक्टिव से बनाया गया हमारा क्या है, ये वीडियो है। ध्यान रखिएगा, पद्म पुरस्कार में बात करें हम तो पद्म विभूषण ध्यान रखिएगा दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार है, उसके बाद पद्म भूषण, उसके बाद पद्मश्री। 2023 में मध्य प्रदेश से किसे किसे क्या अवार्ड मिले हैं, आइए अपन बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे रमेश परमार और शांतिबाई परमार को आदिवासी गुड़िया कला हेतु क्या मिला है, पद्मश्री पुरस्कार मिला है। ध्यान रखेंगे किसे किसे, रमेश परमार और शांतिबाई परमार को। अब इन दोनों लोगों को संयुक्त रूप से मिला है, मतलब इन दोनों के अवार्ड मिला के एक अवार्ड माना जाएगा। दोनों पति पत्नी हैं। ध्यान रखिएगा, इन्होंने गुड़िया कला को झाबुआ और धार दोनों जगह क्या किया है, फेमस किया है। अब ये किस जिले से संबंध रखते हैं, तो ध्यान रखिएगा ये झाबुआ जिले से संबंध रखते हैं। ये क्वेश्चन mppsc पूछ सकता है कि इनका संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है, तो ध्यान रखिएगा इनका संबंध जो है मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले से है। और ये 1993 से लगातार गुड़िया कला के बारे में क्या कर रहे हैं, गुड़िया कला को प्रमोट कर रहे हैं और गुड़िया कला के लिए राष्ट्रीय एवं अंतरराष्ट्रीय स्तर पर भिन्न भिन्न स्तर पे मध्य प्रदेश का एवं भारत का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। इस समय अगर मैं बात करूं एक सामान्य जानकारी के लिए, आपको फैक्ट में लिखना नहीं है, फिर भी एक जानकारी के लिए, जो हमारे रमेश पवार परमार जी हैं, ये लगभग 58 की एज के आसपास के व्यक्तित्व हैं। मतलब हमारा यह है कि यह मध्य प्रदेश के कला क्षेत्र का एक विशेष योगदान देने वाले व्यक्तित्व हैं। अगली बात कर रहे हैं जोधियाबाई बैगा। ध्यान रखेंगे, jodhiyabai बैगा की बात करें तो ये तो बहुत दिनों से चर्चा में है और मैं जो मेरे बच्चे मेरे से पढ़े हुए हैं इनको मैं क्लास में भी कई बार उनको बता चुका हूं कि इनको बहुत ही जल्द पद्म अवार्ड से सम्मानित किया जा सकता है और यही हुआ। आपको मैं बता देता हूं, इनकी अगर बात करें हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जीरो है, बट इन्होंने क्या किया है, बैगा, ध्यान रखिएगा, बैगा चित्रकला को, बैगा पेंटिंग को वर्ल्ड लेवल में पहुंचाया है। ध्यान रखेंगे, इनकी जो पेंटिंग है वो फ्रांस से लेके इटली, ध्यान रखिएगा यूएसए, इंग्लैंड, डिफरेंट डिफरेंट ध्यान रखिएगा कंट्रीज के अंदर क्या हो चुकी है, किसी न किसी एग्जीबिशन के अंदर लग चुकी है। ध्यान रखिएगा, jodhiyabai बैगा की बात करें तो ये किस जिले से हैं, तो ध्यान रखिएगा ये उमरिया जिले से हैं। किस जिले से हैं? उमरिया जिले से हैं। क्लियर हो गई बात। और ये कौन सी ट्राइब से हैं, तो ध्यान रखिएगा आपको पता होना चाहिए बैगा से हैं। अगली बात आपको इसी में मैं बता देता हूं, इनको 2020 का 2020 का नारी शक्ति अवार्ड मिला है और इसी को हम बोलते हैं राष्ट्रीय मातृ शक्ति अवार्ड से भी ये सम्मानित हैं। नारी शक्ति अवार्ड से भी और राष्ट्रीय मातृ शक्ति अवार्ड से भी, दोनों से सम्मानित है। 8 मार्च 2020 को इनको दिया गया था। मध्य प्रदेश की ऐसी पर्सनालिटी है ये जिनको पद्मश्री भी मिला है और इनको नारी शक्ति अवार्ड भी मिला है। क्लियर। अगली बात करें अपन।
अगला नाम है डॉक्टर एस सी डावर। तो एस सी डावर पहली बात तो ये किस राज्य से संबंधित रखते हैं, ध्यान रखेंगे तो डॉक्टर एम सी डावर, ध्यान रखेंगे डॉक्टर एम सी डावर ये मध्य प्रदेश में जबलपुर ज़िले से संबंधित रखते हैं और ये मात्र बीस रुपए में इलाज करते हैं, कम से कम रोज सौ से लेकर डेढ़ सौ मरीजों का। और बीस रुपए जो कि आज की डेट में हम कहें तो सरकारी अस्पताल में भी जाओ तो दस रुपए की पर्ची बनती है। बीस रुपए में ये अपनी क्लिनिक पे बैठकर इलाज कर रहे हैं, मतलब गरीबों तक इलाज सुनिश्चित करने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है, ध्यान रखिएगा। और इनका जन्म बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, इनका जन्म पाकिस्तान में हुआ था 1946 के अंदर। इनका जन्म कहाँ हुआ है एमसी डावर का, ध्यान रखिएगा पाकिस्तान के अंदर हुआ है। मतलब ऐसा पूछ सकता है कि मध्य प्रदेश से पद्म पुरस्कार पाने वाले व्यक्ति जिनका जन्म पाकिस्तान में हुआ है, तो ध्यान रखिएगा एमसी डावर, ध्यान रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण नाम आपको बता रहा हूं। क्लियर? उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा ये लेक्चर पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो के लिए बने रहिए हमारे साथ। Thank you, thank you very much.